अगले माह पड़ने वाले रक्षाबन्धन पर्व पर इस बार भारत में बनी राखियाँ चीन का गुरूर तोड़ेंगी। इसके लिए महिलाओं ने अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधने की तैयारी शुरू कर दी है। प्रयागराज में कार्यरत 200 से अधिक स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं ने इस अवसर को आत्मनिर्भर भारत अभियान का रूप दिया है। समूहों के संचालन के लिए संबंधित विभागों ने भी इसके लिए कमर कस ली है और समूहों को राखी बनाने का लक्ष्य तय किया जाने लगा है। जिन्हें लक्ष्य दे दिए गए हैं, उन समूहों ने धागे कपड़े खरीदकर ये काम शुरू कर दिया है। महिलाओं के हाथ की बनी राखियों की दुकानों पर आपूर्ति की तैयारी की गई है और बाजारों में भी स्वयं सहायता समूह के स्टॉल लगाए जाएँगे। प्रयागराज के बहरिया और करछना विकास खंड में इस समय राखी बनाने का काम जोरों पर चल रहा है। राखी बनाने के लिए महिलाओं ने बाकायदा प्रशिक्षण लिया है। इस काम में जुटी महिलाओं ने बताया कि समूह के माध्यम से हम राखी बना रहे हैं, जिन्हें बाजार में हम बेचेंगे और इसी राखी से हम खुद भी त्योहार मनाएँगे। राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत शहर में करीब 500 और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत गांवों में 11700 समूह सक्रिय हैं। बहरिया और करछना ब्लॉकों में करीब 200 समूहों की महिलाओं को राखी बनाने के लिए ट्रेनिंग भी दी गई है। इन महिलाओं के हाथ की बनी राखियाँ नमूने के तौर पर अन्य ब्लॉकों के समूहों को भी भेजी गई हैं ताकि दूसरे समूहों की महिलाएँ भी उसी तरह से राखियाँ तैयार कर सकें। ग्रामीण समूहों की महिलाओं को करीब पाँच लाख राखियाँ तैयार करने का लक्ष्य दिया गया है।
सर काम करते हुए हमें बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी है और हम सबको रोजगार मिल रहा है। सारी दीदियों को चार पैसे की चार पैसे मिलेंगे, उनके घर चलेंगे। समूह में जब से हम लोग जुड़े हैं तब से हम लोग चाह रहे थे कोई रोजगार आए। अब चाइनीज़ की जो राखियाँ नहीं आएँगी तो हम लोग अपने समूह से बनाएँगे और सब दीदी को रोजगार भी मिलेगा और सब सुरक्षित रहेंगे, सारी राखियाँ बिकेंगी भी अच्छे से। हम तो लोग डिजाइन डिजाइन की राखियाँ बनाएँगे।
सर हम लोगों को रोज़गार मिला है और जो फैसला हुआ है हमारे देश में, हमारे भारत में, जो है चाइना की सभी चीज़ें जो है हटाई जाएँगी और जो है हम लोग अपने आप से रोज़गार कर रहे हैं और राखी बना रहे हैं सर। तो हम लोगों को एक तरह तरीके से रोज़गार भी मिल रहा है और दूसरे तरीके से जो है चाइना का जो भी सामान आता था राखी वगैरह, उसका हम लोग उसे दूरी भी बना रहे हैं।
समूह में जुड़ के सर जो दीदी अपना रोजगार ये कर रही है राखी बनाने का, अभी प्रशिक्षण ले रही हैं, वो लोग मतलब कि अपने घर में चार पैसे की आमदनी करेंगी। त्योहार पे पैसे की जरूरत सभी को होती है और हमारे दीदी हैं राखी बना के बेचेंगी तो कुछ चार पैसे उनके घर में भी आएगा, आर्थिक स्थिति जो है वो भी कुछ सुधार आएगा उसमें।
मास्क का आया उसको भी हम लोग बनाए। रोज़गार की अच्छी खासी बैठ के लॉकडाउन में। और ये अब रक्षाबन्धन आया है इसको भी हम लोग बना रहे हैं और अपना आजीविका बढ़ा रहे हैं।
देखिए, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से जो भी ऐसे कार्य हैं जिसमें उनके माध्यम से करवाए जा सकते हैं, उनको प्राथमिकता देकर करवाया जा रहा है, जिससे कि ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार सृजन हो सके और बाहर से निर्भर ना रहते हुए हम अपने ही जनपद में उन सभी प्रोडक्ट्स का निर्माण किया जा सके। तो इसके अंतर्गत चूँकि राखी का पर्व आ रहा है और इसमें राखियों की काफ़ी डिमांड रहती है, तो इसमें ये प्रयास किया जा रहा है कि स्वयं सहायता समूहों को इन्वॉल्व करके उन्हीं के माध्यम से राखी का निर्माण करवाया जाए, जिसके अंतर्गत अभी तक 200 महिलाएँ इस कार्य में चिन्हित हो चुकी हैं और उनके द्वारा ये काम किया जा रहा है। हमारा प्रयास है कि हम हर ब्लॉक में ये काम करवाएँ, जिससे कि सभी हमारे ब्लॉक में कि सभी महिलाएँ इससे अधिक से अधिक महिलाएँ इससे जुड़ सकें।